गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे vn video editor के अंदर urdu fonts को ऐड कर सकते हैं। सो, urdu fonts को ऐड करने के लिए गाइस आपने सबसे पहले urdu fonts को डाउनलोड करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने डाउनलोड किया है जमील नूरी को। सो, आपने सिंपली गूगल में जाके सर्च करना है urdu fonts या Jameel Noori fonts and then आपने सबसे पहले urdu fonts को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। एंड डाउनलोड कर लेने के बाद आप अपनी वीडियोस या अपनी पिक्चर्स के ऊपर urdu टेक्स्ट में कुछ लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा है, ठीक है। सो फ़ॉन्ट डाउनलोड कर लेने के बाद गाइज आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर एक टेक्स्ट ऐड करना है। एंड टेक्स्ट ऐड कर लेने के बाद गाइज आपने यहाँ पर अपने टेक्स्ट के ऊपर फिर टैप कर लेना है, ठीक है। टेक्स्ट के ऊपर आप जैसे ही टैप करोगे गाइज यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा एडिट का, आपने एडिट के ऊपर टैप करना है। एंड एडिट के ऊपर टैप कर लेने के बाद गाइज यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा फ़ॉन्ट का, आपने फ़ॉन्ट के ऊपर टैप करना है। फ़ॉन्ट के ऊपर टैप कर लेने के बाद गाइज अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड फ़ॉन्ट का, तो आपने इसके ऊपर टैप करना है। एंड टैप करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं माई फ़ॉन्ट के अंदर मैंने जितने भी फ़ॉन्ट सेट किए हैं वो यहाँ पर कुछ इस तरह शो हो रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर अगर आप urdu font को ऐड करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, आपने नीचे ऐड फ़ॉन्ट के ऊपर टैप करना है एंड then आपने अपने मोबाइल फ़ोन के स्टोरेज से आ, उस फ़ॉन्ट के फाइल को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। एंड सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पर आपका जो फ़ॉन्ट है urdu का वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसी तरह urdu font को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप कुछ टाइप करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, आपने अपने कीबोर्ड में स्पेस बटन को लॉन्ग प्रेस करना है एंड लॉन्ग प्रेस कर लेने के बाद यहाँ पर आपके पास आएगा urdu कीबोर्ड का, तो आपने urdu कीबोर्ड सेलेक्ट करना है and then you can write anything in urdu, ठीक है। सो दैट्स इट, आज की वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड uh, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and good bye.